हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे S C E R T के द्वारा शुरू किए गए पठन अभियान के तहत क्लास फोर की worksheet नंबर 51 जो कि 22 मार्च 2022 की worksheet है और इसका सब्जेक्ट है बच्चों मैथ्स और थीम है इस worksheet का मेजरमेंट इन डेली लाइफ। आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए इस worksheet को हम स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है चित्र पहेली, जिसमें आपको दो चित्र दिए हुए हैं। दोनों ही चित्रों को आपको बहुत ध्यान से देखने हैं और किन्हीं चार गलतियों या चार अंतर को आपको ढूंढना है। तो बच्चों देखो, पहली गलती या पहला अंतर तो आप ये लिखेंगे, यहाँ पे एक बलून नज़र आ रहा है आपको, जबकि यहाँ पे वो बलून नहीं है। ये हो जाएगा पहला अंतर। दूसरा अंतर आप लिखेंगे कि यहाँ पे देखो एक बलून नज़र आ रहा है, वो बलून यहाँ पर नहीं है, तो ये हो जाएगा दूसरा अंतर। तीसरे अंतर में आप क्या देखेंगे, यहाँ पे बलून नज़र आ रहा है जो कि यहाँ पे नहीं है, तीसरा हो जाएगा। और चौथा देखेंगे यहाँ पे एक और बलून है जो कि यहाँ पे नहीं है। तो ये टोटल चार अंतर आप लिखेंगे। आपको और भी अंतर मिल जाएंगे अगर आप ढूंढना चाहें तो, पर ये चार अंतर आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, आइए हल करें। देखिए इसमें पहला प्रश्न हमसे कह रखा है कि राजू कपड़े सिलने का काम करता है। उसने 22 मीटर और 50 सेंटीमीटर कपड़ा कमीज़ बनाने के लिए और 31 मीटर कपड़ा पैंट बनाने के लिए ख़रीदा। उसने कुल कितने मीटर कपड़ा खरीदा? तो देखो, हमेशा जब हम जोड़ते हैं या घटाते हैं तो हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि मीटर को मीटर से ही जोड़े या घटाएंगे और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर के साथ ही हम जोड़े या घटाएंगे। तो हमें निकालना है कुल कितने मीटर का कपड़ा हुआ। तो 22 मीटर और 31 मीटर को अगर हम जोड़ते हैं तो आंसर आ जाएगा 53 मीटर। अब क्योंकि 50 सेंटीमीटर भी है तो ये आ जाएगा आ, मीटर 53 मीटर और 50 सेंटीमीटर, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में सेमी भी लिख सकते हैं, सेंटीमीटर। ठीक है। दूसरा प्रश्न है कि अर्पित ने आज ऑफिस जाने के लिए बस और मेट्रो का प्रयोग किया। उसने 6 किलोमीटर और 750 मीटर रास्ता बस से तय किया और 5 किलोमीटर और 500 मीटर रास्ता मेट्रो से तय किया। ऑफिस पहुंचने के लिए अर्पित को कितना समय, कितना रास्ता तय करना पड़ा? तो हमें क्या करना है, अब यहाँ पे भी हमें मीटर को मीटर के साथ जोड़ना है और किलोमीटर को किलोमीटर के साथ जोड़ना है। ठीक है, तो देखिए अगर हम 6 किलोमीटर और 5 किलोमीटर को जोड़ते हैं तो आ, आ जाएगा 11 किलोमीटर। और दूसरा है 500 मीटर को अगर हम 750 मीटर से जोड़ते हैं तो आंसर आ जाएगा 1250 मीटर। ठीक है, लेकिन हम जानते हैं कि 1000 जो मीटर है वो एक किलोमीटर के बराबर होता है, तो 1250 में से 1000 हम घटा देंगे तो अब आंसर बचेगा 250 मीटर।
और यहाँ से जो एक किलोमीटर निकला है वो इसमें जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा बारह किलोमीटर, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा बारह किलोमीटर और दो सौ पचास मीटर। तो दूसरे प्रश्न का आंसर भी हमने सॉल्व कर लिया। अब तीसरा प्रश्न है कि महेश ने पाँच मीटर रंगीन कागज़ अपने अध्यापक से लिया, उसने जिसमें से उसने दो मीटर और पचास सेंटीमीटर कागज़ झंडा बनाने के लिए प्रयोग किया तथा बाकी अध्यापक को लौटा दिया। तो उसने अध्यापक को कितना कागज़ वापस किया? तो देखो, पाँच मीटर उसके पास कुल कागज़ था, जिसमें से दो मीटर और पचास सेंटीमीटर उसने इस्तेमाल कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है कि पाँच मीटर में से दो मीटर पचास सेंटीमीटर को घटाना है। तो कैसे करेंगे? देखो, पाँच मीटर और जो सेंटीमीटर है उसको हम दशमलव में यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दो मीटर और पचास सेंटीमीटर है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, दो दशमलव पाँच ज़ीरो लिख सकते हैं। इसका एक और तरीका भी है जो इससे ज़्यादा सिंपल आपको लगेगा। पाँच मीटर में हम क्या करेंगे, चार मीटर और जो एक मीटर बच गया है उसको हम सौ सेंटीमीटर लिख सकते हैं, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इधर लिखेंगे दो मीटर और इधर लिखेंगे पचास सेंटीमीटर और इसको हम घटा देते हैं। चार में से दो घटाएंगे तो बचेगा दो मीटर और सौ में से पचास को घटाएंगे तो बचेगा पचास सेंटीमीटर, ठीक है। इसका मतलब तीसरे प्रश्न का उत्तर आ जाएगा कि दो मीटर कागज़ बचा है और पचास सेंटीमीटर कागज़ बचा है, ठीक है। ये हो जाएगा तीसरे प्रश्न का उत्तर। चौथा प्रश्न है कि रहीम के पिताजी ठेकेदार हैं, इस वर्ष उन्हें तीन सड़क बनाने का काम मिला है। पहली सड़क की लंबाई है 130 किलोमीटर और 700 मीटर, दूसरी सड़क की जो लंबाई है वो है अट्ठानवे किलोमीटर और 411 मीटर और तीसरी सड़क की जो लंबाई है वो है 203 किलोमीटर और 42 मीटर। उनके द्वारा बनाई गई सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? तो चलिए इसको भी हम पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो बच्चों तीनों सड़कों की लंबाई हमने यहाँ पे लिख दी है और अब हमें करना क्या है, इनको जोड़ना है। तो यहाँ तो आंसर आएगा मीटर में ज़ीरो, एक और दो, इनको जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा तीन, फिर ज़ीरो, एक और चार, इसको जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा पाँच, चार, सात और चार को अगर हम जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा ग्यारह, यानी एक हज़ार एक सौ तिरपन मीटर आ गया। अब हम क्या कर सकते हैं, इसमें एक हज़ार एक सौ तिरपन में से एक हज़ार को हम हटा देते हैं, क्योंकि एक हज़ार मीटर का मतलब होता है एक किलोमीटर, तो यानी यहाँ पे बचेगा एक सौ तिरपन मीटर और एक हज़ार जो हमने निकाल दिया है वो एक किलोमीटर के बराबर है, तो इस एक किलोमीटर को हम यहाँ पे हासिल में लगा देते हैं, एक किलोमीटर, ठीक है। तो एक सौ तिरपन तो मीटर आ गया, अब इसके पहले जो आएगा वो किलोमीटर में होगा। आठ और तीन को जोड़ेंगे आ जाएगा ग्यारह और ग्यारह में एक जोड़ेंगे तो आ जाएगा बारह, तो बारह के लिए दो यहाँ पे और एक हासिल यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो नौ जमा में एक आ जाएगा दस और दस में तीन जोड़ेंगे तो आ जाएगा तेरह, तो तेरह के लिए तीन यहाँ लिखेंगे और हासिल एक यहाँ लगाएंगे। अब दो और एक तीन और एक चार, तो आंसर आ जाएगा कितना? 432 किलोमीटर और एक सौ तिरपन मीटर, ठीक है। तो चौथा प्रश्न भी हल हो गया, आंसर आ गया 432 किलोमीटर और एक सौ तिरपन मीटर, ठीक है। अब पांचवा प्रश्न है कि शिवानी एक परियोजना पर कार्य कर रही थी जिसके लिए उसे रिबन के तीन टुकड़ों की आवश्यकता है। उसने 6 मीटर लंबा रिबन लेकर उसके तीन टुकड़े किए। तो दो टुकड़ों की लंबाई हमें दे रखी है, पहले की लंबाई है दो मीटर और 80 सेंटीमीटर और दूसरे की लंबाई है एक मीटर और 55 सेंटीमीटर। तो रिबन के तीसरे टुकड़े की हमें लंबाई का पता लगाना है। तो चलिए इसको भी हम हल कर लेते हैं। तो बच्चों इसको सॉल्व करने के लिए पहले जो दो टुकड़े हैं हम उनकी लंबाई को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ से शुरू करेंगे, पहले आएगा सेंटीमीटर में, ज़ीरो और पाँच को जोड़ेंगे आ जाएगा पाँच, आठ और पाँच को जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा तेरह। तो तेरह का तीन ही हम यहाँ पे लिख सकते हैं और एक जो हासिल है उसको हम यहाँ पे लेकर जाएंगे, ठीक है। और अब जो आंसर आएगा वो आ जाएगा मीटर में, दो जमा में एक आ जाएगा तीन और तीन में एक जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा चार। यानी दो टुकड़ों की लंबाई तो ऑलरेडी आ चुकी है चार मीटर और पैंतीस सेंटीमीटर, और कुल जो लंबाई थी उस जो हमने इस्तेमाल किया था रिबन की वो थी छः मीटर। तो अगर हमें छः मीटर में से इस लंबाई को घटाना है तो हम क्या कर सकते हैं? तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे छः मीटर को हम दो तरीके से लिख सकते हैं। एक तो डायरेक्टली छः मीटर लिख दिया, या फिर हम ये भी लिख सकते हैं कि पाँच मीटर और फिर सौ सेंटीमीटर के रूप में इसको लिखें, ठीक है। ओके, अब क्या करेंगे, इसमें से इस लंबाई को घटा देंगे चार मीटर और पैंतीस सेंटीमीटर। अब इसको अगर हम घटाते हैं तो देखिए ये आंसर तो आएगा सेंटीमीटर, और 100 में से अगर हम 35 को घटाएंगे तो आंसर आ जाएगा पैंसठ, यानी 65। तो सेंटीमीटर तो आ गया 65 और 5 में से 4 घटाते हैं तो आंसर आ जाएगा 1 मीटर, यानी जो तीसरा टुकड़ा है उसकी लंबाई है बच्चों 1 मीटर और पैंसठ सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से आप पांचवा प्रश्न भी हल करेंगे। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों को लंबाई नापने के लिए प्रयोग की जाने वाली विभिन्न इकाइयों के बारे में बताइए। तो आपको अपने पेरेंट्स से डिस्कस करना है मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर ये क्या होते हैं और इनके बीच में आपस में क्या संबंध होता है। तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की worksheet एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.